चलिए फ्रेंट से स्टार्ट करते हैं डिजाइन आफ सिंग्ली रिन्फोर्ष्ट बीम सबसे पहले जो डाटापन को दिया रहेगा हो रहा हैगा क्लियर इस्पान सपोज क्लियर इस्पान पांच मीटर एजूम कर ले लिया इसको बाद दिया रहेगा लोड इंपोज लोड या लाइब लोड कुछ भी लिख सकते हैं इसको यह है 10 क्लो न्यूटन पर मीटर यह इतना डाटापन को दिया रहेगा इसके बाद अपन अजूम करेंगे ग्रेड आप कॉंक्रीट M20 और ग्रेड आप स्टील FE 415 ग्रेड आप कॉंक्रीट M20 के लिए FC के करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंद आप कॉंक्रीट यह होती है 20 Nm2 और FE 415 के लिए करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंद आप स्टील होती है 415 Nm2 पर Mm2 अब यहां से अपनी डिजाइन शुरू होती है इसके लिए step 1 calculation of depth calculation of depth calculation of depth के लिए simple सा assume करते हैं कि जो अपनी depth होगी वो L Y 12 to L Y 15 होगी इस case में ठीक है तो D अपनी निकल के आएगी D equal to होगा 5000 mm 12 to 5000 mm upon 15 तो D अपनी निकल के आएगे 5000 divided by 12 416.672 5000 divided by 15 33 3.33 mm अपन को जो डेप्ट है ना वो इन दोनों के बीच में आजूम करने है था देफ्ट इकूजे देफ्ट इकवल टू 350 mm आव अपन में effective cover equal to 50 mm तो overall अपना D कित्ता हो गया overall D हो गया 350 plus 50 equal to 400 mm अब next step अपनी जाती है step 2 स्टेप 2 आती है अपनी कैल्गुलेशन ओप विद्थ जो अपनी बिट्स रहती है वो बन लेते हैं 1 by 2 d 2 1 by 3 d या फिर कभी कभी इसको लेते हैं 1 by 3 d 2 2 by 3 d जो भी होता है अपना तो इसकेस में अपना b अपने इसको एजूम करते हैं इस फॉर्मले के लेते हैं तो अपना बिट्स हाएगे अपनी 1 by 2 into 400 2 1 by 3 into 400 तो B अपनी होगी 200 mm to 400 divided by 3 133 and 33 mm अपने अपने निकाल ले अब स्टेप थर्ड अपनी होती है स्टेप थर्ड अपनी स्टार्ट होती है कैलकुलेशन ओफ कैलकुलेशन ओफ कैलकुलेशन ओफ 2.2 इसकेस में जो अपनी इफेक्टिव डैप्थ आ रही है वे स्टार्ट इफेक्टिव इस्पान आ रहा है जो वह है लेक्टिव टू एस्टार्ट प्लस बारिंग वन वहरी ओफेक्टिव ओफेक्टिव डैप्ट्ट which average is less so इस case में जो अपनी effective length आएगी L equal to आएगी अपनी L equal to clear span अपना है 5000 mm plus bearing assume bearing equal to 230 or 300 mm so L equal to plus 5000 plus 300 mm equal to 5300 mm okay then L equal to clear span 5000 mm plus effective depth 350 mm equal to 5350 mm okay which average is less so अपना L equal to होगा 5300 mm और 5.3 mm अब इसके बाद अपनी step स्टार्ट होती है step यह step अपनी होगी step 4 step 4 step 4 होगी load calculation के लिए सबसे पहले beam के उपर load कौन कौन से लगेंगे सबसे पहले होगा live load second होगा dead load of structure dead load of beam ठीक है और एक और होता है finishing load finishing load ओके तो live load अपन को दिया है 10 kN per meter ठीक है dead load होगा अपना 25 into L into B into D L अपन एक मीटर लेंगे एक मीटर के लिए अपन बीम डिजाइन करेंगे तो अपना dead load होगा 25 into 1 into 1 meter के लिए बिर्थ अपनी कितनी आई थी बिर्थ अपनी अजुम करी थी 200 mm equal to 0.2 meter ओके बिर्थ equal to 0.2 meter into overall depth थी अपनी 400 mm तो मदलब 0.4 mm तो यह अपना आ गया 25 into 0.2 into 0.4 यह आए अपना 2 klo newton पर meter ओके वो फिनीसिंग लोड अपनी है जुम कर लिया 0.6 klo newton पर meter तो तोटल लोड अपना आया तोटल लोड आया अपना तोटल लोड होगे अपना यह होगे अपना 12.6 klo newton पर meter ओके तो तोटल फैक्टर लोड फ्रेक्टर लोड इसको से व्यू एकल टो 1.5 इंट 12.6 एकल टो 1.5 इंट 12.6 18.9 किलो न्यूटन पर मेटर ओके अब अपनी नेट्प स्टेप स्टार्ट होती है स्टेप 5 स्टेप 5 अपनी मुमेंट कैलकुलेशन मुमेंट कैलकुलेशन ओके और इस पर साथ में अपन कर लेंगे सियर फोर्स कैलकुलेशन कैलकुलेशन ओके तो मुमेंट सिंप्ली सपोर्ट लेट अस रजूम बीमना सिंप्ली सपोर्टेड है ओके तो अपना मुमेंट होगा मुकल टो होगा वुल स्कॉर्ण अपना अपना लोड निकल के आया था अपना एट्टिन 18.9 kN और एफेक्टिव लेंद्ध यह अपनी 5.3 m कर शुका है अपन 8 अब मोमेट नकल किया आएगा 18.9 x 5.3 कर शुका है यह आएगा 66.36 kN अब मोमेट नकल किया आएगा यह दिजाइन मुमेंट है डिजाइन मुमेंट डिजाइन सियर पॉर्स आएगा डिजाइन सियर फॉर्स इसको वी यू इकवल टू W, U, L, E, by 2 18.9 x 5.3 divided by 2 यह रपना 50.085 C Cluenayton